आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि अगर आपकी सेंसिटिव एक्ने प्रॉन स्किन है तो आपके ब्राइडल मेकप कैसे कर सकते हैं तो चली देखते हैं तो यहां पर मैंने सबसे पहले यह नूट्रोजीना की क्रीम लिए है और बहुत ही अच्छी क्रीम है अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो काफी अच्छी रहती है तो इसको मैं इस तरह से पूरे फेस पर लगा दूंगी और जैसे कि आप देख रहे हैं कुछ भी एकने वगेरा हैं वहां पर आपको बहुत जोर से ऐसे रगड के क्रीम नहीं लगानी है बहुत लाइट हैंड से आपको मसाज करना है इसके बाद हम सबसे पहले आइब्रो बना लेते हैं और यहां पर मैंने यह आइब्रो जेल लि कर लेंगे अब यह मैंने लिया है कंसीलर और लोडियाल का कंसीलर है यह और काफी अच्छा फुल कवरेज कंसीलर है इसको मैं फ्लैट ब्रश की हेल्प से लगा रही हूं तो हमें आइब्रो के नीचे इस तरह से थोड़े अमाउंट में ही लेना है बहुत जरूद से जाद के ऊपर और इसको मैं यहां ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से यहां मैं ब्लेंड कर दे रही हूं आप चाहें तो सिर्फ इसको ब्रश की हेल्प से भी कर सकते हैं तो यहां मैं इसको इस तरह से जिससे कि बिल्कुल इवन आउट हो जाए और हलका सा इस पे मैं लूज पाउ इसकी हेल्प से हम यह कलर लेकर और इसको ब्लेंड करते जाएंगे तो थोड़ा-थोड़ा लेकर और ब्लेंड करेंगे अब इसके बाद मैंने इसी पैलट में से ब्राउन शेड लिया है और इसको भी मैं आउटर थर्ड से लेते हुए अंदर तक लेकर जाओंगी इनर और इसके बाद हम यहां पर इसको ब्लेंड कर देंगे इन दोनों ही शेड्स को बाद में मैंने यह ब्लाक कलर लिया है जो की जेकलिन हेल पालेट का है और इसको मैंने आउटर थर्ड में ही रखा है और क्रीज में भी हम बहुत जादा इसको अंदर लेते हुने जाएंगे बेसिकली इसको हमें बाहर की तरफ ही फोकस करना है, अब दुबारा यही मैंने कंसीलर लिया है, और हम यहाँ पर एक हाफ कट क्रीज बनाएंगे, और इस तरह से यहाँ पर हम हाफ कट क्रीज बना लेंगे, यह जो ब्रश है, यह मैंने मॉर्फी का यूज किया है, और हलका सा इसको set कर देंगे यहां पर अब यह shade लिया है मैंने यह दी huda beauty का palette है तो इसमें यह जो golden वाला shade आप देख रहे हैं यह मैंने use किया है तो इसको लेकर जो हमने cut crease बनाई है वहां पर हम इसको लगा देंगे बाकी मैं इसको ऐसे finger से कर दिया क्योंकि बहुत ही shimmery है और यहां पर मैंने glitter primer लिया है nix का और glitter भी nix का ही है तो यह जहां पर भी golden हमने लगाए है इसको हम लगा देंगे यहां पर तो यह हम लगा देंगे यहां पर इस तरह से तो एक बहुत ही सुन्दर हमारा cut crease हो जाएगा golden और black और अब यह gel liner मैंने लिया है जो की कीको मिलानों का है तो इसको मैं लगा के और एक proper winged liner मैं यहां पर बना रही हूँ तो इस तरह से हम यहां पर एक winged liner बना देंगे और आप मुझको instagram पे भी ज़रूर follow कीजिगा मेरा id है पारूल सक्सेना तो ज़रूर आप वहां मुझको follow कीजिगा और यह जैसे कि आपने देखा मैंने primer लिया है जो की benefit का है और यह मैंने hydrating primer लिया है तो acne वगेरा अगर है तो अच्छा रहेगा यह इसको लगाने के लिए बहुत हमें dry या matte ऐसे नहीं लेना है जो भी कोई primer है तो इसको हम यहां पर लगा देंगे पूरे face पर तो एक अच्छा हमारा base होने में यह help करेगा इसके बाद मैंने यहां पर orange color character लिया है जो की यह LA girl का है तो जहां जहां पर भी आप देख रहे हैं हलका कुछ अगर brown spots वगेरा है या कुछ acne है वो इसको cover करने के लिए अच्छा रहेगा यहां dark circle में भी यह बहुत helpful रहता है औरेंज करेक्टर तो इसको मैं इस तरह से लगा के और हलका सा मैं इसको blend कर दूँगी और इसके उपर आपको कभी भी directly foundation नहीं लगाना है क्योंकि यह अंदर से फिर पता चल सकता है इसको हमें properly cover करना बहुत जरूरी है तो यह मैंने benefit का लिया है concealer और यह full coverage concealer है और बहुत अच्छे से आपका यह जो character है वो cover होना चाहिए नहीं तो foundation के अंदर से दिख भी सकता है अगर आपने directly लगा दिया तो सबसे पहले आप इसको इस तरह से lock कर दीजिए basically और इसके ऊपर भी जो मैं foundation लगाऊंगी वो मैं full coverage ही लूँगी बिल्कुल भी sheer या medium coverage आपका foundation नहीं होना चाहिए तो वो अच्छे से फिर आपके कु अबर हो जाएंगे तो यह दोनों मैंने लिये हैं foundation यहां पर एक यह रूड और यह होड़ा दोनों को mix करके हमें लगाया है तो इस तरह से मैं यहां पर इसको लगा दे रही हूं और हलके से मैं इसको जैसे आप देख रहे हैं मैं बफ कर रही हूं इसके में बिल्कुल आपको रगड़ना नहीं है किसी भी तरह से जहां पर इस्पेशली आपने यह लगाया हुआ है करेक्टर तो आप उसको बफ कर दीजिए बाद में आप इसको ब्यूटी ब्लेंडर की ह्लिए हल्प से आप इसको कर लीजिए इसके आपका जो है बिल्कुल even आउट होना चाहिए इसको हम नेक पर भी लगाएंगे और पहले हम यहां पर इसको सेट कर लेंगे जिससे कि हमारा फांडेशन और यह जो अभी तक हमने बेस बनाया है तो यह मैंने सेट्टीं स्प्र और मैंने Sleek का Contouring Palette यहां पर यूज किया है तो मैं इसको पहले लगा दे रही हूं ब्रश की हेल्प से और उसके बाद हम इसको ब्लेंड करेंगे इसको लगा कर और यहां पर इस तरह से मैंने यह ब्रश चो है यह टेकनिक्स का लिया है इसको ब्लेंड करेंगे और से खौनियर पर दो बारा दे ए दो जो पे चिन पे नोस के ब्रिच पे अंडर आइस हम यहाँ पर लगा देंगे और ब्लेंड कर देंगे अब इसको यहाँ पर हम तो यह सारा अच्छे से हम इसको ब्लेंड कर देंगे और यह लूस पाउडर अब यहाँ पर मैंने लिया है तो इसको हम लगा देंगे इस्पेशली जहां पर भी हमने यह लगाया है अपना हाईलाइटर वहाँ पर हम इसको लगाएंगे और बाकी फेस के लिए मैंने लिया है ये benefit का compact तो इसको मैं बाकी face पे लगा दे रही हूँ जिसे कि हमारा जो भी हमने contouring की है अच्छे से सारा कुछ set हो जाए और इसके बाद ये under eyes जो मैंने लगाया था powder इसको मैंने निकाल दिया है और यहां पर हलका सा contouring मैंने फिर से किया है यह मैंने bronzer यूज किया है यहां पर हूला का और blush palette के लिए मैंने यह elf का लिया है तो यह हम यहां पर लगाएंगे जो इसमें pink और यह जो दोनों pink वाले shade थे वो मैंने लिये हैं क्योंकि साड़ी जो है वो pink color की है तो मैंने उसी को ध्यान में रखते हुए यहां पर यह pink color का ही मैंने यूज किया है और यह लिया है मैंने highlighter और यह बेका का highlighter है बहुत ही अच्छा highlighter है तो इसको मैं यहां पर यूज कर रही हूँ और हलका सा हम इसको forehead पर लगाएंगे हलका सा chin पर लगाएंगे और बाकी nose पर और cupid bow पर हम इसको लगा देंगे और अब इसके बाद में मैंने mascara लिया है और यह benefit का mascara है और यह waterproof mascara है तो यहां पर हम लगा देंगे इसको और मैंने अब यह shade लिया है यह huda beauty का ही palette है तो यह वाला shade लिया है मैंने और इसको हम यूज करेंगे तो यह pencil brush की help से मैं यहां पर यह वाला shade लगा रही हूँ और इसको लगाने के बाद हलका सा black color मैंने लिया है और यह flat brush की help से मैं इसको लगा रही हूँ यहां पर और light golden shade में हुडा beauty वाले palette में है इसके बाद मैंने liquid glitter यहां पर लगा दिया है और यह इसके मैंने यूज कि है लैशेस जो कि primark की है इनका नाम है दुबई तो यह लगा देंगे और इसके उपर यह मैंने लाइनर लगा दिया है जिससे कि जो भी कुछ ही वाइट कलर का जो रह जाता है काई बार लैशेस पर लैश ग्लिव तो वह बिल्कुल भी नहीं दिखे एक दम नीट क्लीन सा लगे तो इसलिए मैंने उसको उसके उपर लगाया लिप्स्टिक मैने यह दोनो यूज की है पहले मैंने लिप लाइनर लगाया है पूरे लिप्स फिल कर देंगे उससे तो हमाई लिप्स्टिक काफी लॉंग लास्टिंग हो जाएगी और उसके बाद वो दोनों शेड्स को मिक्स करके मैंने यहां पर लगाये है क्योंकि और मुझको आप इंस्टाग्राम पर भी जरूर फॉलो कीजिगा So thank you very much for watching Bye